दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत जीव विज्ञान यानी biology के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दस। दोस्तों इस वीडियो में हम पादपों यानी पौधों का आर्थिक महत्व, प्रमुख औषधीय पौधे, प्रमुख पादप रोग और पौधों में प्रमुख कवक जनित और जीवाणु जनित रोगों के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, लोअर पीसीएस, आरओ आरओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित विभिन्न परीक्षाओं जैसे जूनियर असिस्टेंट, लेखपाल भर्ती आदि के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दस। दोस्तों सबसे पहले हम पादपों के आर्थिक महत्व के बारे में जानते हैं। देखिए दोस्तों, कुछ पौधे या पादप ऐसे होते हैं जो आर्थिक रूप से बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण होते हैं। इनसे हमें एक तो जो है मुद्रा प्राप्त होती है और देखा जाए तो इससे हमारी आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास में या प्रति व्यक्ति आय बढ़ाने में मदद मिलती है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम सूरजमुखी यानी सनफ्लावर के बारे में जानेंगे। दोस्तों सूरजमुखी या सनफ्लावर का जो वानस्पतिक नाम है हेलियंथस एनस नाम होता है और आप जानते हैं ये पीले कलर का पौधा होता है जिसके बीच में ये जो काले काले जो होते हैं बीज होते हैं जिनसे हमें तेल प्राप्त होता है। और दोस्तों सूरजमुखी नाम इसका इसलिए पड़ा है, आप जानते हैं कि ये सूरज की ओर इसका मुंह होता है और इसीलिए इसका नाम सूरजमुखी है। दोस्तों इसका जो सूरजमुखी का महत्वपूर्ण उत्पाद तेल होता है, इसमें वसा की अत्यंत ही कम मात्रा होती है और इसके कारण ये हृदय रोगियों के लिए बहुत ही लाभप्रद होता है। और प्रकार दोस्तों ये एस्टेरेसी कुल का जो है पौधा होता है और आवृतबीजी पादप होता है। आवृतबीजी पादप का मतलब ये होता है कि इसके बीज जो हैं ये एक आवरण से ढके होते हैं, यानी काले रंग के जो आवरण होता है उससे सूरजमुखी के बीज ढके होते हैं। ये आवृतबीजी पादप है। तो सबसे पहले हमने जाना सूरजमुखी के बारे में। इससे जो तेल मिलता है दोस्तों, इसमें वसा की अत्यंत कम मात्रा होती है जो हृदय रोगियों के लिए अत्यंत ही लाभप्रद होता है। इसके अलावा कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो हमें सुगंधित तेल यानी एरोमेटिक ऑयल प्रदान करते हैं। इसमें सबसे पहले जानते हैं हम लौंग के बारे में। दोस्तों लौंग जो है ये हमारे रसोई घर में मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है और देखिए साइजियम एरोमेटिकम जो है इसका रासायनिक वनस्पतिक नाम है। तो लौंग ये हमारे मसालों में प्रयुक्त होने वाला महत्वपूर्ण मसाला है और इससे सुगंधित तेल की प्राप्ति होती है। दोस्तों लौंग जो है ये दांतों के दर्द आदि में भी इसका तेल प्रयोग किया जाता है। दूसरा देखिए चंदन। चंदन चंदन का जो वानस्पतिक नाम है वो देखिए सेंटाल्बम सेंटाल्म एल्बम होता है। और चंदन आप जानते हैं कि ये ठंडक के लिए प्रयोग किया जाता है। चंदन की लकड़ी को घिसकर इसे चंदन आदि तिलक आदि लगाया जाता है दोस्तों, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण सुगंधित उत्पाद होता है और चंदन का तेल बहुत ही सुगंधित होता है। इसके अलावा देखिए पिपरमिंट। पिपरमिंट जिसको वानस्पतिक रूप से मेंथा पिपरेटिया कहा जाता है दोस्तों, तो ये मेंथा ऑयल भी पिपरमिंट को कहा जाता है और ये एक पौधे के पत्ते और तने आदि से इसका तेल प्राप्त होता है और ये प्रकृति में बहुत ही ठंडा होता है और अनेक प्रकार के ठंडे तेलों, दवाइयों और टॉफ़ी यानी जो चॉकलेट टॉफ़ी होता है उसमें पिपरमिंट का प्रयोग किया जाता है। कपूर, तो दोस्तों कपूर जो है सी सीनामोमम कैम्फोरा जो है इसका वानस्पतिक नाम है और आप जानते हैं कपूर, कपूर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूजा पाठ में भी कपूर का प्रयोग किया जाता है। और कपूर दोस्तों इसका ऊर्ध्वपातन होता है, यानी जब इसको जलाया जाता है तो ये दोस्तों द्रव में न बदलकर सीधे गैस में बदल जाता है। इसके बाद आइए जानते हैं नीम के बारे में। दोस्तों नीम आप जानते हैं कि इसको घरेलू वैद्य भी कहा जाता है और इसको एक तरह से देखा जाए तो अनेक प्रकार के रोगों का नाशक माना जाता है। और नीम के सभी भाग, चाहे फल, फूल, पत्ती, सभी भाग इसके जीवाणुनाशी और कृमिनाशी के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, कीटाणुनाशक या कीटनाशक के रूप में। देखिए दोस्तों नीम का प्रयोग फसल में कीट वृद्धि को रोकने में सहायक है, यानी कीटों की वृद्धि इससे रुकती है। और नीम के विभिन्न भागों से चर्म रोग, परजीवी रोग, गर्भ निरोधक, मलेरिया, चेचक, दमा, सर्प और बिच्छुओं के दंश जैसी विषरोधी दवाओं का निर्माण किया जाता है। और इसके अलावा नीम के बीज से बायोडीजल का उत्पादन भी किया जाता है और यूरिया की कोटिंग में प्रयुक्त होता है नीम, जिससे कि जो यूरिया होती है उससे तो पोषक तत्व मिले और खेतों में जो कीटाणु हैं या जीव जो कीट हैं और कवक हैं वो भी इससे समाप्त होते हैं। दोस्तों नीम के पत्तियों में एक एजाडिरेक्टिन रसायन होता है जिसको एजाडिरेक्टिन केमिकल कहते हैं और ये रसायन महत्वपूर्ण कीटनाशक और कवकनाशक होता है। इसीलिए जो नीम होता है दोस्तों ये हर तरह से हमारे लिए लाभदायक होता है। और दोस्तों मच्छर विकर्षक यानी मॉस्किटो रिपेलेंट का उत्पादन भी नीम से होता है। तो आप जानते हैं कि नीम की दातुन कितनी महत्वपूर्ण होती है, पहले लोग प्रयोग करते थे।
अब दोस्तों नीम के दातुन बाज़ारों में आपको उपलब्ध होते हैं, जिसको हम काफ़ी महंगे दामों में खरीदते हैं। नीम के बाद पादपों के आर्थिक महत्व में आइए देखते हैं बायोडीजल देने वाले पौधे। दोस्तों बायोडीजल जिसका नाम है डीजल आपको पेट्रोलियम से प्राप्त होता है, जबकि बायोडीजल वनस्पतिक उत्पादों से प्राप्त होता है। और दोस्तों बायोडीजल का मुख्य रासायनिक घटक हाइड्रोकार्बन और लिपिड यानी मोम की प्रचुर मात्रा ऐसे जो है बायोडीजल में होती है। और दोस्तों इसके प्रमुख उदाहरण कौन-कौन से हैं तो आप जानते हैं करंज या करंजा जो है इससे बायोडीजल उत्पादन किया जाता है। देश का पहला बायोडीजल संयंत्र कहाँ खोला गया है तो काकीनाडा आंध्र प्रदेश में देश का पहला बायोडीजल संयंत्र खोला गया है, याद रखिएगा। और बायोडीजल की विशेषता ये है दोस्तों, जेट्रोफा, करंजा, नागचंपा और नीम आदि जैसे पौधों से डीजल के समरूप ईंधन का ईंधन का उत्पादन किया जाता है और बायोडीजल को दोस्तों डीजल में प्रयोग करके इसका प्रयोग किया जाता है। देखिए करंज या करंजा जिससे जो महत्वपूर्ण पेट्रोपादप है, पेट्रोपादप देखिए इसमें जटरोपा, करम, करंचा आदि आते हैं और इसमें करंज या करंजा का रासायनिक नाम, वानस्पतिक नाम पोंगैमिया पिनेटा होता है और पोंगैमिया तेल की प्राप्ति इससे होती है। जेट्रोपा को दोस्तों देखिए हिंदी में रतनजोत कहा जाता है और इसका वानस्पतिक नाम जेट्रोफा कार्कस होता है। जेट्रोफा कार्कस आवृत बीजी पादप है और अन्य नकदी फसलों की तुलना में इसे कम जल की आवश्यकता पड़ती है। और इस दृष्टि से देखा जाए तो बायोडीजल जो है ऊसर या कम सिंचित क्षेत्रों जहां पानी की उपलब्धता कम है वहां पर लगाए जा सकते हैं और इनका आर्थिक लाभ लिया जा सकता है। आइए देख लेते हैं करंज जटरोपा के बारे में। तो देखिए ये करंज का पौधा यहाँ पर इस चित्र में दिखाया गया है और जेट्रोपा जिसको रतनजोत कहा जाता है, ये दोनों ही जो है दोस्तों पेट्रोपादप की श्रेणी में आते हैं और इनसे बायोडीजल की प्राप्ति होती है। देखिए जो आर्थिक महत्व के पौधे हैं उनमें कुछ औषधीय पादप भी होते हैं दोस्तों, जिनसे हमें औषधियों की प्राप्ति होती है। पुदीना महत्वपूर्ण देसी उपचार है पेट के रोग में दोस्तों, और ये पाचक है, गैस आदि की समाप्ति करता है और इसकी चटनी, पुदीना की चटनी दोस्तों बहुत ही अच्छी होती है, आप जानते हैं। गर्मी के दिनों में इसका प्रयोग पाचक, वायु विकार, पेट का दर्द और अपच को ठीक करने में किया जाता है। एक पौधा है सदाबहार। सदाबहार बारह महीने खिलने वाला पुष्प पौधा होता है और इसका उपयोग मधुमेह यानी डायबिटीज के उपचार में सहायक होता है। इसके फूलों को दोस्तों उबाल कर इसका पानी पिया जाता है और ऐसे लोग जो डायबिटिक हैं, जिनको मधुमेह की समस्या है, उससे काफ़ी हद तक निजात दिलाता है सदाबहार का फूल।
अब अगला जो महत्वपूर्ण औषधि पादप है वो है तुलसी। तो तुलसी के बारे में आप जानते हैं, तुलसी के औषधीय गुण किसी से छिपे नहीं हैं और हम जानते हैं ये द्विबीजपत्री और शाकीय पौधा होता है। ये कफोत्सारक यानी कफ का समाप्त करता है और एंटीबायोटिक यानी प्रतिजैविक गुण इसमें होते हैं। और तुलसी दोस्तों, तुलसी का महक बहुत अच्छा होता है। हम तुलसी के पत्ते का प्रयोग काढ़े काढ़े में करते हैं और जो हमारा कोविड नाइन्टीन और जो देखा जाए तो कोविड नाइन्टीन पीरियड रहा है और वर्तमान में ओमिक्रॉन की जो समस्या आ रही है उसमें जो काढ़ा पीने की सलाह दी जाती है, काढ़ा या क्वाथ जिसे कहते हैं, उसमें पुदीना, तुलसी और जो जो हमारे अन्य पदार्थ हैं, अदरक, इलायची, काली मिर्च, इन सब का काढ़ा पीने की सलाह दी जाती है, जिससे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम सही हो सके और हम जो है इन बीमारियों से बच सकें। हल्दी देखिए, हल्दी महत्वपूर्ण औषधि पौधा है और हल्दी का प्रकंद दोस्तों ये जो है हमारे यूज में आता है। और हल्दी का वानस्पतिक नाम जो है ये है कुरकुमा लोंगा होता है और हल्दी जिंजीबरेसी कुल का पौधा होता है। इसका उपयोग औषधि, मसाले और प्राकृतिक रंग कारक के रूप में होता है। आप जानते हैं हल्दी जो है पीले रंग में, पीले रंग के लिए या पीला रंग इससे प्राप्त किया जाता है। आइए जानते हैं लौंग के बारे में। दोस्तों लौंग जो है इसका जन्म स्थान इंडोनेशिया है और ये मिट्रेशी कुल का पौधा है और इसका प्रयुक्त भाग यानी लौंग की पुष्प कलिका उपयोग में लाई जाती है। और इसके अलावा टूथेक यानी दांत दर्द या दंतशूल के निवारण में लौंग का प्रयोग किया जाता है। लौंग के तेल का भी प्रयोग दोस्तों दांत के दर्द निवारण में किया जाता है और ये एक महत्वपूर्ण मसाला भी है। कुछ पौधे दोस्तों देखिए बहुत ही आर्थिक महत्व के हैं। इनमें गन्ना, तो गन्ना का प्रयोग दोस्तों जैव ईंधन यानी एथेनॉल की प्राप्ति में किया जाता है और इसके अलावा शक्कर बनाने में गन्ने का प्रयोग किया जाता है। और प्रमुख प्रजाति सी ओ ग्यारह अड़तालीस पूर्वी उत्तर प्रदेश में है और गन्ने की सर्वाधिक उपज उत्तर प्रदेश में होती है। तो गन्ना दोस्तों महत्वपूर्ण नकदी फसल जिसको हम कैश क्रॉप कहते हैं दोस्तों, कैश क्रॉप के अंतर्गत शामिल होता है। ये जैव ईंधन यानी एथेनॉल और चीनी, गुड़, खांडसारी उद्योग में गन्ना कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। आइए जानते हैं ब्राह्मी के बारे में। तो ब्राह्मी महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक औषधि है दोस्तों। इसका वानस्पतिक नाम बाकोपा मोनिरी है और इसको जलनिम्ब भी कहा जाता है। इसकी उत्पत्ति जलासन्न भूमि में होता है। दोस्तों ब्राह्मी जो है मस्तिष्क को पोषण देता है, स्फूर्ति देता है, स्नायु कोषों का पोषण और उन्हें उत्तेजित करता है। ब्राह्मी, शतावरी आदि का प्रयोग मस्तिष्क संबंधी व्याधियों को दूर करने में, याददाश्त बढ़ाने आदि में भी किया जाता है। तो दो ब्राह्मी और शंखपुष्पी। दोस्तों देखिए, ब्राह्मी और एक पौधा है शंखपुष्पी, इन दोनों का प्रयोग बहुत ही अधिक मात्रा में मस्तिष्क संबंधी विकारों और याददाश्त आदि बढ़ाने में किया जाता है। पुदीना तो आप जानते हैं, पुदीना को मेंथा कहा जाता है और इसका वानस्पतिक नाम मेंथा अरवेंसिस होता है। दोस्तों इसका प्रयोग, पुदीना का प्रयोग पुदीना अर्क या मेंथाल तेल के उत्पादन में किया जाता है। और इसका उत्पादन कैसे होता है तो दोस्तों इसकी विधि है कि पुदीने की पत्तियों का भाप आसवन यानी स्टीम डिस्टिलाइजेशन किया जाता है। और संपूर्ण भारत द्वारा संपूर्ण विश्व की मेंथा आपूर्ति का 80% उत्पादन किया जाता है और उसमें से भी सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। और उत्तर प्रदेश के छात्रों विद्यार्थियों के लिए बता दें कि बाराबंकी और अंबेडकर नगर, बाराबंकी और अंबेडकर नगर दोस्तों मेंथा ऑयल के उत्पादन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण या विशिष्टता वाले जिले हैं। एक देखिए चिलगोजा। चिलगोजा क्या होता है दोस्तों? चिलगोजा का वानस्पतिक नाम पाइनस जिनार्डियाना होता है और ये पाइन पौधे के बीज से प्राप्त होता है। चिलगोजा में कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की प्रचुर मात्रा होती है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है चिलगोजा, ये पाइन पौधे के बीज से प्राप्त होता है। कैफीन क्या है दोस्तों? कैफीन जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण देखिए उत्पाद होता है कैफीन। इसका प्रभाव मनोस्फूर्तिदायक और मस्तिष्क को प्रभावित करने वाली उत्तेजक औषधि के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। और कैफीन का रासायनिक सूत्र C eight H ten N four O two होता है और रासायनिक प्रकृति इसकी क्षाराभ यानी एल्केलॉइड की होती है। और कैफीन हमें चाय, कॉफ़ी और कोको से प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कैफीन जो है स्फूर्तिदायक, मनोस्फूर्तिदायक और उत्तेजक औषधि के रूप में हमारे लिए चाय, कॉफ़ी और कोको से प्राप्त होता है। आइए देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण उत्पाद जो हमारे पौधों पेड़ से प्राप्त होते हैं। क्रिकेट बैट, दोस्तों क्रिकेट बैट का प्रयोग जो है निर्माण विलो वृक्ष की लकड़ी से होता है और विलो का वानस्पतिक नाम सैलिक्स अल्बा होता है। विलो वृक्ष की खासियत ये है कि ये अधिक हल्की होती है और मजबूत होती है, जिससे कि उच्च कोटि के बल्ले का, क्रिकेट बल्ले का निर्माण होता है। हॉकी स्टिक, तो दोस्तों हॉकी स्टिक का निर्माण सहतूत यानी मलबरी की लकड़ी से प्राप्त होता है और शहतूत का वानस्पतिक नाम मोरस अल्बा होता है।
आइए कुछ महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी तथ्यों को देख लेते हैं जो आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। देखिए, समुद्री खरपतवार प्रमुख स्रोत है किसका? तो आयोडीन का। वनीला किससे प्राप्त होता है? आर्किड परिवार के पेड़ों से वनीला प्राप्त होता है। हींग का उत्पादन कैसे होता है? तो तने और जड़ के स्राव द्वारा। तने और जड़ से जो स्राव होता है वो जब जम जाता है तो उससे हींग का उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टमाटर में पाए जाने वाले अम्ल कौन से हैं? तो साइट्रिक अम्ल, मैलिक अम्ल और ऑक्जेलिक अम्ल टमाटर से मिलते हैं। लिटमस अम्ल क्षार सूचक होता है, किससे प्राप्त होता है? तो ये लाइकेन से प्राप्त होता है। और कपूर किससे बनाया जाता है? तो देखिए, सीनामोमम कैम्फोरा नामक सदाबहार वृक्ष की लकड़ी से कपूर का निर्माण किया जाता है। अगला प्रश्न है, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के माध्यम से सबसे उपयुक्त भाग कौन सा है? तो ये परागकोश होता है। बड बड चिप प्रौद्योगिकी किससे संबंधित है? तो ये गन्ने की खेती से। पौधों में भ्रूण मिलता है तो ये बीज से। और मौसमी के पौधों का प्रवर्धन किससे होता है? तो ये दोस्तों कलमबंध तकनीक से मौसमी के पौधों का प्रवर्धन होता है। एक ही पौधों के पुष्प के परागकोश से परागकण का उसी पौधे के दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र में स्थानांतरण क्या कहलाता है? तो इसको सजात पुष्पी परागण कहते हैं। और कंचन किस फसल की उन्नत किस्म है? दोस्तों आंवला की। और आंवला उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश का प्रतापगढ़ जिला अग्रणी माना जाता है। आइए देख लेते हैं प्रमुख पादप रोगों के बारे में। इसमें सबसे पहले हम पौधों में कवक जनित रोगों के बारे में जानेंगे। देखिए दोस्तों, गेहूं का काला कीट जो है पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसाई नामक कवक से होता है। और गेहूं का स्लड कंठ यानी स्मट रोग जो है अस्टिलैगो नूडा ट्रिटिसियाई जो है कवक से होता है। आलू की अंगेती अगेती अंगमारी रोग यानी अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो ये अल्टरनेरिया सोलेनी नामक कवक से होता है। और आलू का पछेती या विलंबित अंगमारी रोग ये फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस नामक कवक से होता है। आलू में एक वार्ट रोग होता है, इसका कारक भी कवक है जो सिनकाइट्रियम एंडोबायोटिकम नामक कवक से होता है। और मूंगफली में दोस्तों एक टिक्का रोग होता है, tikka disease of ground nut, ये सर्कोस्पोरा परसोनेटा नामक कवक से होता है। गन्ने में एक लाल गलन का रोग होता है, इसका जनक भी ये कवक है। कोलिट्रोट्राइकम फलकेटम कवक जो है गन्ने के लाल रंग के गलन के लिए उत्तरदायी होता है। धान की भूरी पत्ती, भूणपर्ण पत्ती जो है ब्राउन लीफ स्पॉट राइस, ये हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी नामक कवक से होता है। और अरहर की म्लान जो है विल्ट ऑफ अरहर, ये फ्यूजेरियम ऊडम नामक कवक से होता है। तो ये दोस्तों पादपों में, पौधों में कुछ कवक जनित रोग थे। अब आइए लास्ट में देख लेते हैं पौधों में जीवाणु जनित प्रमुख रोग कौन-कौन से होते हैं। एक होता है पोटैटो विल्ट यानी आलू का सैथिल रोग, ये स्यूडोमोनास सोलेरेनी सेरम नामक जीवाणु से होता है। और क्राउन गाल रोग जो है ये एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेंसियस नामक जीवाणु से होता है। बंद गोभी में एक काला गलन ब्लैक राट होता है कैबेज का, ये जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रियस नामक जीवाणु से फैलता है। और नींबू में कैंकर रोग, इसका कारक भी जीवाणु है जिसका नाम है जेंथोमोनास सिट्री। जेंथोमोनास सिट्री नामक जीवाणु से नींबू का कैंकर रोग होता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो और इसमें आपने देखा सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग, जिसमें हमने पादपों के आर्थिक महत्व, प्रमुख औषधि पादप, प्रमुख पादप रोग और देखिए इनमें हमने प्रमुख कवक जनित रोग और जीवाणु जनित रोगों के बारे में जाना, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।